अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत की अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पे नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, आज की वीडियो में सबसे पहली दोस्तों जो खबर मैं आपको सुनाने वाला हूँ वो दोस्तों इंडिया, पाकिस्तानी, मिस्री, <clears throat> Bangladeshi, Pakistani भाइयों के लिए है। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि एक अगस्त से कुवैत गवर्नमेंट की तरफ से, डीसी की तरफ से ये फैसला लिया गया था कि एक अगस्त से फ़्लाइटों को चालू किया जाएगा और एक्सपर्ट्स एक्सपर्ट को सभी देशों से वापस लाया जाएगा। पर दोस्तों इंडिया, पाकिस्तानी, नेपाली, मिस्री, ये सब भाइयों के लिए, ये सब जितने भी हाई रिस्क कंट्री हैं सभी के लिए मुश्किलें बढ़ने वाली है कुवैत में एंट्री को लेकर। अब दोस्तों एंट्री को लेकर मुश्किलें क्यों बढ़ने वाली है इसको लेकर मैं आपको बताऊँगा। तो कुवैत एंट्री के लिए डीसीए में दोस्तों इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, ये सब देशों के लिए डीसीए तरफ से फैसला लिया गया है कि उन लोगों को इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन रखा जाएगा जो भी हाई रिस्क कंट्री वाले हैं, जिनमें से 46 से 45 होटलों को सेलेक्ट किया गया है। पर अभी दोस्तों इस पर फैसला नहीं लिया गया, कैबिनेट में ये बात अभी रखी गई है। यदि ये बिल, यदि ये प्रस्ताव पास हो जाता है तो दोस्तों बताना चाहूँगा जितने भी हाई रिस्क वाले कंट्री हैं, चाहे वो इंडिया के हो, पाकिस्तान, नेपाली, बांग्लादेशी, मिस्री, तीन लोगों के खर्च जो है आने का वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा पहले से मुकाबले में, क्योंकि इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन जो होता है दोस्तों वो काफ़ी ज़्यादा महंगा होता है, काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली ये पड़ता है। तो दोस्तों इस पर फिलहाल अभी बातचीत चल रही है, पर दुआ कीजिए कि ये फैसला इस पर मुहर ना लगे। यदि इस पर फैसला हो जाता है तो काफ़ी ज़्यादा लोगों को महंगा पड़ेगा कुवैत में आने के लिए, जो भी हाई रिस्क वाले कंट्री हैं। और अधिकतर वहाँ कुवैत जो भी लोग आते हैं, वर्कर काम करने आते हैं, मजदूर कैटेगरी के लोग, वो सब ज़्यादातर इंडिया के या पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश या नेपाली भाई लोग ही होते हैं। तो ये सभी के सभी कंट्री जो है वो हाई रिस्क कंट्री में शामिल हो जाते हैं। तो अब दोस्तों इसलिए ये फैसला बार बार क्यों बदला जा रहा है, इसके वजह ये है कि नया जो जो नया कोरोना वायरस के केस है, जो डेल्टा वेरिएंट केस जो आ रहा है, इसी के डर से गवर्नमेंट तरफ से बार बार वहाँ पे कैबिनेट मीटिंग हो रही है, फैसला लिया जा रहा है, बार बार चीज़ों में बदलाव की जा रही है। अब ये बदलाव दोस्तों जब तक एक अगस्त नहीं आ जाता तब तक कोई भी कंफर्म नहीं बता सकता है कि किन लोगों को एंट्री दी जाएगी। अब कल की दोस्तों वीडियो मैंने अपने मैंने आपको बताया था कि रेसिडेंट जिनका वैलिड रेसिडेंस है उन्हीं को एंट्री मिलेगी, पर दोस्तों आज फिर से इस पर कुछ बदलाव किया गया, हो सकता है कल और कुछ इसमें बदलाव किया जाए। इसमें बदलाव जो है लगातार होता रहेगा। पर एक अच्छी खबर मैंने कल भी आपको ये भी बताया था कि इंडिया के जो कोविशील्ड वैक्सीनेशन वाले लोग हैं, जो कोविशील्ड ले चुके हैं, उनको अप्रूवल मिल गया है। कुवैत में जो सीबी जॉर्ज, वहाँ के जो कुवैत के जो इंडिया के एम्बेसडर है, उन्होंने कल के दिन ये परसों के दिन ही ये अनाउंसमेंट कर दिया गया था कि जो भी लोग कोविशील्ड का वैक्सीन लिए हैं कुवैत में आ सकते हैं, पर कोवैक्सीन वाले को एंट्री नहीं दी जाएगी। अगला दोस्तों सख्ती इसमें और भी किया जाएगा पीसीआर सर्टिफिकेट को लेकर। तो जो भी पीसीआर सर्टिफिकेट वहां पे आप लेकर आएंगे वो बहत्तर घंटे के अंदर तो होना ही चाहिए, प्लस जो जिस जहां पे अप्रूव्ड किया गया है जिस क्लिनिकल को, उसी से अप्रूव किया हुआ पीसीआर सर्टिफिकेट चाहिए होगा। कहीं से और करा के लाओगे तो आपको उससे अप्रूवल नहीं दिया जाएगा। तो दोस्तों ये सब कुछ चीज़ों में बदलाव लाई जाएंगी और हो सकता है अगस्त तक और भी कुछ चीज़ों में बदलाव लाए जाए, इस पर कोई अभी गारंटी नहीं है। तो अब देखते हैं आगे क्या होता है। अगली खबर की ओर चलते हैं।
अगली जो खबर कुवैत से आ रही है, mobile vaccination unit immunise sixty thousand worker in seventy days. साथियों बताना चाहूँगा करीब करीब साठ हज साठ हज़ार वर्करों को वहाँ के कोविड नाइन्टीन का वैक्सीन जो है वो दिया जा चुका है, जो कि फोर्थ फेज में बताया गया है। बताया जा रहा है दोस्तों इस वैक्सीनेशन कैंपेन को बताया गया था mobile vaccination campaign. Doctor Dina Al Dhabibi का ये कहना है कि अब तक साठ हज़ार लोगों को वैक्सीनेशन वहाँ पे किया जा चुका है, जो कि खास करके वर्करों को लिए दिया वर्करों को दिया गया है, जो 40 सेंटर में वहाँ पे दिया गया है। तो बताया जा रहा है ये 21 जून को स्टार्ट हुआ था और कल तक ये करीब करीब साठ हज़ार लोगों को वहाँ पे वैक्सीन अब तक दी जा चुकी है, जिनमें से जहाँ जहाँ वैक्सीन वैक्सीनेशन दिया गया वो लोग वर्कर थे, जहाँ पे कुछ जो कुछ रेस्टोरेंट में काम करते थे, कुछ पॉट पे काम करते थे, कुछ नेविगेशन कंपनी में, कुछ पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे, कुछ गार्ड कंपनी में, तो ये सब लोगों को वैक्सीनेशन वहाँ पे दिया गया। अगली खबर साथियों आ रही है विजिट वीज़ा को लेकर। तो visit visa on arrival for expat not yet. दोस्तों जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग वीडियो में बताया कि जो लोग जो लोग फर्स्ट अगस्त से आएंगे उनको वैक्सीनेशन वैक्सीनेटेड तो होना ही चाहिए दोनों डोज का, और जो डोज अप्रूव किया गया कुवैत की तरफ से उसी अप्रूवल से आना स्टार्ट होगा और लैंड और सी एरिया में दोनों तरफ से आ सकते हैं। पर इसमें शर्त अलग से ये भी रखा गया था कि जो वैलिड रेसिडेंस वाले हैं उन्हीं एक्सपर्ट को आने की अनुमति दी जाएगी। तो दोस्तों ये कुछ खबर थी जो कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कर दे, दोस्तों साथ शेयर कर दे ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके।